नमस्कार, स्वागत है आप सभी का, आप देख रहे हैं प्रार्तना उस्विकार आपके साथ मैं हूँ अदिती श्रीक्रश्टन के प्रिये महीने मार्गशीश में ध्यान का विशेश महत्माना गया है आज हम ध्यान के विज्यान को समझने की कोशिश करेंगे क्योंकि योग, ध्यान, साथना का सदियों से महत्म रहा है कई महात्माओ, रिशी मुनियों और संतों ने ध्यान को लेकर अपनी अपनी पद्धिती बताई है आपको उनी पद्धितियों के जरिये समझाएंगे कि ध्यान का विज्यान क्या है लेकिन सबसे पहले जानते हैं क्या होता है ध्यान आत्मा को परमात्मा से जूरता है ध्यान ध्यान से मिल सकते हैं भगवान मार्गशिर्ष में जरूरी है ध्यान श्री कृष्ण का मनभावन महीना है मार्गशिष महीनों में मैं मार्गशिर्ष हूँ कानहा के ये शब्द ये बताने के लिए काफी है कि मार्गशिर्ष का महीना कृष्ण भक्तों और श्री हरी के सादुकों के लिए कितना महतोपुर्ण है देखिए जैसा कि मार्गशिर्ष माह जो है वो शुरू हो चुका है और ये माह जो है वो भगवान कृष्ण को अतिप्री है और भगवान कृष्ण से बड़ा योगी स्धर्थी पर कौन हुआ होगा तो इस माह में अगर हम ध्यान करते हैं तो वैसे ही जो है भगवान कृष्ण की हमारे उपर कृपा होगी दूसरा ये कारण है कि ये जो है बड़ा सात्विक महिना है और इसमें हम को जो है अपने सा सात्विक्त्वा का ध्यान रखना चाहिए और हम जितना ही सात्विक रहेंगे उतना ही जल्दी हमारा ध्यान लगेगा तो इस माह में ध्यान करने से यही फायदा है कि भगवान झाल जितना है कि प्रेड़ गगवान झाल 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 ध्यान के पीछे छिपा विज्ञान ओशो की ध्यान पद्धती दुन्या में सबसे सरल और प्रचलित ध्यान की विधी ओशो ने बताई है इसे ओशो ने सक्रिया ध्यान कहा है जो पांच चर्णों में होता है इस ध्यान को समूह में या अकेले करना होता है लेकिन ये समूह में ज्यादा प्रभावशाली है ओशो ने ध्यान की अन्या विधियों के बारे में भी बताया है आरंब से लेकर आगे बढ़ने तक कई सीध अध्यान का विज्यान बताई गई है। बहुत ही व्यापत है। जब ध्यान हम लगाते हैं, तो हमारे चेतन मन पर जो क्रियाएं होती हैं, जो विचार आते हैं, उनका प्रवाह धीमा हो जाता है, और अवचेतन मन में जाके हम उस परम सत्ता से सीधा संपर्क स्थापित कर लेते हैं, तो इसलिए ध्यान करने से हम जो भी चाहें, जो भी बुद्ध ने अश्टांग योग के माध्यम से ध्यान का मार्ग बताया। आचरण, व्यवहार और जीवन दर्शन के माध्यम से इश्वर के उपलब्धी के लिए कारिय किया। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा जोर दिया गया है एकाग्र मन का। ध्यान कर पाना सब ही संभव है जब मन पूर्ण रूप से एकाग्र हो और आपका उस परमेश्वर में विश्वास भी अटल हो क्योंकि बिना इश्वर की क्रपा के इस दुन्या में कुछ भी संभव नही मन के काग्रता ही ध्यान है जब एकाग्र मन किसी उद्देश या लक्ष के लिए कहीं लीन हो जाता है ये भी जरूरी है ध्यान का लक्ष और उदेश अर्थपूर हो ध्यान के द्वारा आत्मा का परमात्मा से मिलन भी हो सकता है तो ध्यान से जुड़ी कुछ और पदुत् ध्यान के विज्ञान को मौन में चले जाना ध्यान को स्ताधने से इंसान स्वैम ही सदने लगता है योगी का भावाती ध्यान बहुत प्रचलित है और ध्यान में जो है अभी जो ओशो रजनीश जी हैं वो भी ध्यान करने की कला बताते हैं जिसमें उनका डाइनामिक मेडिटेशन वो बड़ा प्रसिद्ध है और विपशना भी काफी प्रसिद्ध है तो एक अही तरीके से जोड़ा है एक अही लक्ष तक पहुशने के लिए हमारा लक्ष क्या है उस परम सत्ता तक पहुशना अब उसमें अलग अलग तरीके से सब लोग ध्यान कराते हैं रिशी महर्शियों ने भी इसका खुल के बखान किया है ध्यान का विज्ञान आज का नहीं बलकि पौरानिक है दरसल जो ध्यान है वही विज्ञान है ध्यान क पर्महंस योगनंद ने ध्यान के विज्ञान को बक्खु भी समझाया है। ध्यान आत्मिक विज्ञान का ही दूसरा नाम है। मन को केंद्रित करने की किसी भी तरह के क्रिया मनो योग को ही ध्यान कहते हैं। ध्यान के प्रभाव से आपका कल्यान हो सके। अलग अलग पत्तियों के जरिये अब हमने आपको ध्यान के विज्ञान के बारे में तो समझाने की कोशिश की। अब आपको बता देते हैं कि ध्यान में बरती जाने वाली सापधानिया कौन सी हैं। भक्ती के जरिये इश्वर की शक्ती पाने के लिए सबसे जरूरी है कि आप उनकी आराधना से जुड़ेत सभी नियमों और सापधानियों को जाने। इश्वर के किसी भी रूप की आराधना करने से पहले जरूरी है उन बातों के बारे में जानना जिनके बिना नहीं मिलता। किसी भी जब तब और ध्यान का पूरा फर। ध्यान में तभी सफल है जब किसी की भाव, कल्पना और विचारों का शन मात्र भी प्रभाव ना पड़े। मन और मश्टिश्क का मौन हो जाना ही ध्यान का प्रात्मिक स्वरूप है। ध्यान में इंद्रियाम मन के साथ, मन बुद्धी के साथ और बुद्धी अपने स्वरूप आत्मा में लीन होने लगती है। जब चेतन मन पे बहुत ज़्यादा उखापो की स्थिती रहती है, बहुत विचारों का बवंडर, विचारों का प्रवाह रहता है, तो हम अपने अवचेतन मन में नहीं जाग सकते। लेकिन जैसे ही ध्यान के माध्यम से हम चेतन मन पर आ रहे विचारों पर काबू पाएंगे, तो हम अवचेतन मन के इस्तर पर होने वाले बदलाव को साफ महसूस करेंगे, इसका अर्थ हिये हुगा कि जब हम ध्यान करेंगे तो हमारी जो मस्तिश की तरंगे हैं वो अलफा स्टेज में चली जाएंगी, तो अलफा स्टेज को उन्निंदी अवस्था कहते हैं जिसको अंग्रेजी में ड्राउजी नस स्टेज बूलते हैं, तो इस अवस्था में ध्यान करने पर हमें संपूर्ण फल की प्राप्ति होती है आईए जानते हैं ध्यान से जुड़ी कुछ खास ताप्धानियों को, बिना किसी आधार और उदेश्ट्य के ध्यान न करें जिस व्यक्ति से आपको ध्यान सीखना है, पहले उसकी उपलब्दियां जान लें ध्यान सीखने से पहले उस व्यक्ति का जीवन और सामाजिक दर्शन जानने का प्रयास करें केवल आकर्शन के लिए ध्यान की ओर ना जाएं, एक रास्ते पर चलें, बार बार, तरीकों में बदलाव ना करें याद रखिए केवल आख बंद करना ध्यान नहीं होता तो ध्यान एक प्रक्रिया जिसमें कई पड़ाव हैं और इससे जुड़ी कई साफधानिया भी हैं इन्हें अपना कर आप इस लोक और परलोक के मध्य के पत पर चलते हैं तो ध्यान के विज्ञान को अपने जीवन में अपनाएं और इश्वरिया कृपा के पात्र बनें क्यूंकि करेंगे ध्यान तभी मिलेंगे भगवान प्रार्तनाओं उस विकार में मेरे आनी आतिती के साथ बस इतना ही लेकिन देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं जी एंटी यानी गुद न्यूज टोडे